Hello everyone, welcome in this video. आज मैं आप लोगों को डीएवी के Class-6 का S.st का चैप्टर नंबर 22 पढ़ाने जा रही हूँ। इसका वीडियो का एक पार्ट मैं पढ़ा चुकी हूँ, इस चैप्टर का कुछ पार्ट जो है मैं एक वीडियो में पढ़ा चुकी हूँ, आप लोग उसको जाकर मेरे चैनल पर देख सकते हैं, जिसमें हमने देखा था डेमोक्रेसी डेमोक्रेसी क्या है और गोल्स ऑफ डेमोक्रेसी का के बारे में हमने पढ़ा था। तो आज हम पढ़ेंगे रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी। तो आप लोग अगर Class-6 के स्टूडेंट्स हैं, डीएवी स्कूल में पढ़ते हैं, तो आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगी और अपने फ्रेंड्स को भी शेयर कर सकते हैं ताकि उनकी भी हेल्प हो। तो आइए शुरू करते हैं। रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी क्या होता है जी? मतलब कि डेमोक्रेसी में जो है सो अपना इतने बड़े से कि देश है हमारा इंडिया है, तो यहाँ पे क्या है कि शासन जो है सो सारे लोग तो नहीं कर सकते हैं, तो उनकी तरफ से कोई एक रिप्रेजेंटेटिव होता है, रिप्रेजेंटेटिव के थ्रू जो है यहाँ का डेमोक्रेसी का शासन में शासन किया जाता है। तो इसको देखते हैं, आइए इस पैराग्राफ को देखते हैं, उसके बाद आपको अच्छे से क्लियर होगा ये topic. In a vast country like India, it is difficult to devise a method for the direct participation of the people in the governance of the country. यानी कि इंडिया जैसे कि एक बहुत बड़ा कंट्री है ये, तो यहाँ पर ये सारे लोग डायरेक्ट जो है सो गवर्नमेंट में शासन में देश को चलाने में पार्टिसिपेट करें ऐसा पॉसिबल नहीं है, अभी काफ़ी बहुत डिफ़िकल्ट है, क्योंकि अगर हर लोग जो है सो गवर्नमेंट में जो हर लोग पार्टिसिपेट करें शासन व्यवस्था में, कानून बनाने में, हर, हर किसी चीज़ में, तो ऐसा पॉसिबल नहीं है कि सारे के सारे लोग ही संसद पार्लियामेंट वगैरह पहुँच जाएँ। तो, तो इसके लिए क्या है, तो therefore representative democracy has been adopted in India. तो इसलिए क्या है कि इंडिया में जो है वो रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी अडॉप्ट किया गया है, अपनाया गया है। अंडर दिस सिस्टम, इस सिस्टम में क्या होता है, people elect their representative who govern on their behalf. यानी कि लोग जो है सो अपना एक रिप्रेजेंटेटिव चुनते हैं, यानी कि अपना एक नेता चुनते हैं जो सबको पसंद हो कि हाँ ये जो है जिसको हम चुन रहे हैं ये जो है हमारी तरफ से हम जैसा कहेंगे उसके अनुसार से हमारी ये मतलब कि जो हमारी ज़रूरतें हैं उसको ध्यान में रखते हुए ये काम करेगा। तो एक रिप्रेजेंटेटिव चुनते हैं जो कि गवर्नमेंट में उस उनकी तरफ से वो शासन करता है और कार्य करता है। दिस मीन्स इसका मतलब क्या होता है, India in is indirectly governed by the people through their elected elected representative like panch, municipal councillor, members of legislative assembly और मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट। यानी कि इसका मतलब ये होता है कि इंडिया में जो लोग हैं वो इनडायरेक्टली इनडायरेक्ट रूप से अपने जो उन्होंने चुना है अपना रिप्रेजेंटेटिव उसके थ्रू गवर्न करते हैं। यानी कि वो डायरेक्ट नहीं करते हैं लेकिन इनडायरेक्ट रूप से इन्हीं लोगों का शासन रहता है, लोगों का रहता है। जैसे कि आप देख लीजिए सबसे छोटा जो है, छोटा लेवल पर जैसे गांव के लेवल पर है तो पंच है, और जब बहुत सारे गांव मिल गए तो जो उसके ऊपर फिर वो हो जाता है हमारा म्यूनसिपल काउंसलर, और बहुत सारे जब म्यूनसिपल काउंसलर हो गए तो उसके ऊपर फिर हमारा हो जाता है लेजिस्लेटिव असेंबली।
जो कि स्टेट लेवल का होता है, और फिर जो होता है हमारा सेंट्रल लेवल का, वो होता है मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट। तो हमारा सेंट्रल लेवल पे जो है, जो हमारे रिप्रेजेंटेटिव हैं वो अभी इस समय कौन है, नर-, मिस्टर नरेंद्र मोदी हैं, तो वो हमारे सेंट्रल लेवल के हैं। और जो हमारा सबसे छोटा यूनिट जो होता है यानी पंच जो होते हैं, वो आप, आप आपके जो है आसपास के एरिया में जो होगा आपको पता होगा, चाहे आप अपने घर में पूछ के देखिएगा कि आपके आसपास का जो है वो सबसे छोटा पोस्ट जैसे वार्ड वगैरह वाले होते हैं, पंच होते हैं, तो वो जो होते हैं वो हमारे लिए सबसे छोटे मतलब कि सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट जो है वो हमारी होती है, जिसको हम चुनते हैं। India is large democracy of the world governed by a democratic government. तो इंडिया जो है देखिए, क्योंकि ये सब, सब देश जो है यहाँ पे, यहाँ की जो जनसंख्या है वो सेकंड नंबर पे है, सबसे ज़्यादा, सबसे ज़्यादा चाइना की है, उसके बाद इंडिया ही है। तो सबसे ज़्यादा लोग यहाँ पर रहते हैं। तो ये जो इंडिया है ये वर्ल्ड का सबसे बड़ा डेमोक्रेसी है यहाँ पर। तो ये क्वेश्चन भी आप इसको नोट, मतलब इस लाइन को भी आप नोट करें कि जो वर्ल्ड का जो सबसे बड़ा डेमोक्रेसी है वो कहाँ है, तो वो इंडिया में है। A democratic government is in is a government of people, for the people and by the people. इस पॉइंट को भी नोट करें कि जो एक डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट में क्या होता है कि ऑफ द पीपल यानी लोगों का शासन, फॉर द पीपल लोगों के लिए शासन, और बाय द पीपल और लोगों के द्वारा, यानी कि of the people, for the people, by the people. ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस में भी आ सकता है और आपको आगे भी ये लाइन जो है बहुत ही हर एग्ज़ाम वगैरह में आपको ज़रूरत पड़ेगी। इस, इसको नोट रखें क्योंकि इसका इसी मतलब ये डेमोक्रेसी का ये कि इधर से कह सकते हैं कि समरी है कि डेमोक्रेसी क्या है। तो डेमोक्रेसी में जो गवर्नमेंट है वो ऑफ द पीपल है, फॉर द पीपल है और बाय द पीपल है। The people of India have the power to govern their country through their elected representatives who make decision on behalf of the people, make laws in the interest of the people and work for their welfare. तो जो इन, जैसे कि हमारे देश में है, इंडिया में क्या है कि यहाँ पर जो लोग होते हैं वो डायरेक्ट शासन नहीं करते बल्कि इनडायरेक्ट रूप से हैं वो शासन करते हैं। तो उसके लिए वो अपना एक रिप्रेजेंटेटिव जो है इलेक्ट करके चुन करके भेजते हैं, जो कि उनकी उन लोगों की तरफ से डिसीजन लेता है, उन लोगों के लिए, उनके वेलफेयर के लिए, उनके को जो भी कुछ काम करना होता है, जो भी लॉ वगैरह बनाने हैं, जो भी नियम है कानून है बनाने हैं, वो उन लोगों की तरफ से वो जो रिप्रेजेंटेटिव लोगों के द्वारा चुना गया रहता है वो करता है। नेक्स्ट हमारा डू यू नो में we Indians must feel proud of the fact that our constitution makers gave equal voting rights to men and women both after independence.
यानी कि हम इंडियंस को जो है सो प्राउड फील करना चाहिए। हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स हैं जिन्होंने संविधान बनाया, उन पे हमें प्राउड फील करना चाहिए, क्योंकि जब से हमारे देश में संविधान लागू हुआ आज़ादी के बाद से ही यहाँ पर मेन और वुमेन दोनों को इक्वल वोटिंग का राइट प्राप्त है। यानी कि दोनों के दोनों समान रूप से वोटिंग कर सकते हैं और उन दोनों का जो है वैल्यू बराबर रहेगा। जबकि क्या है, when the constitution was enforced like that of US and the UK and France where women had to fight for years to get the right to vote. यानी कि इसके और दूसरे देशों में क्या है, जैसे कि जहाँ पर और भी जगह जहाँ डेमोक्रेसी है, जैसे कि यूके है, यूएस है और फ्रांस है, वहाँ पर ऐसा नहीं था। वहाँ पे वुमेंस को कई सालों तक जो है फाइट करना पड़ा, संघर्ष करना पड़ा वोटिंग का राइट पाने के लिए। In the United States of America women got the right to vote in 1920। United State of America में जो है वो वुमेंस को 1920 में वोट डालने का राइट मिला। In UK they were given voting rights in 1928 और यूके में 1928 में, जबकि फ्रांस में वुमेंस को 1944 में वोटिंग का राइट मिल पाया था। तो इसलिए हम इंडियंस को जो है अपने संविधान पर, संविधान मेकर पर, कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स पर प्राउड फील करना चाहिए कि यहाँ पर जो है सो मेन मेन और वुमेन दोनों को इक्वल वोटिंग राइट्स मिला है आज़ादी से ही। पीपल्स पार्टिसिपेशन, इन लोगों का क्या है योगदान, क्या है, पार्टिसिपेशन कैसा है। तो participation of the people in the election process of the country at various level is based on universal adult franchise, which means all the citizens of India who are 18 years of age the above are eligible to cast their votes irrespective of caste, color, creed, region, uh, religion और लैंग्वेज। तो हमारे देश में जो इलेक्शंस होते हैं, तो इलेक्शंस का प्रोसेस जो होता है वो यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज पर बेस्ड होता है। यानी कि इसका मतलब होता है कि कोई भी सिटीजन जो इंडिया का है, कोई भी नागरिक जो कि 18 इयर्स का हो चुका है, 18 इयर्स से कम वाले नहीं, जो 18 इयर्स के हो सक हो गए हैं या उससे ज़्यादा के, 18 इयर्स या उससे ज़्यादा एज के लोग हैं, वे लोग जो हैं अपने वोट को दे सकते हैं बिना किसी जाति के, बिना रंग, जाति, धर्म, लैंग्वेज और क्षेत्र का किसी का भी भेदभाव किए बिना। ऐसा नहीं है कि इस जाति के लोगों को नहीं मिलेगा तो अगर कोई काला है तो उसको वोट नहीं है, कोई गोरा है तो उसको वोट डाल सकता है, या फिर कोई मैन है तो डाल सकता है, वुमेन है तो नहीं डाल सकता, या कोई अलग धर्म का है तो, चाहे इस धर्म का है तो नहीं डाल सकता, या कुछ अलग रीजन में रहता है, अलग क्षेत्र में रह रहे हैं तो वो डाल सकते हैं, इस क्षेत्र के लोग नहीं डाल सकते, या फिर कोई दूसरी ये भाषा बोल रहे हैं और ये नहीं बोल रहे हैं तो नहीं डाल सकते हैं। तो इस तरह से ये सब कोई भी जो है किसी भी तरह का इसमें भेदभाव नहीं है, ना तो कास्ट के बेस पर, ना ना तो कलर, क्रीड, रिलीजन, रीजन और लैंग्वेज, इन सब में से किसी के बेस पर भी यहाँ पर कोई भेदभाव किए बिना हर एक सिटीज़न को जो कि एटीन ईयर्स का एज हो चुका है या उससे ज़्यादा एज का है, वो वहाँ इसमें वोटिंग में जो है इलेक्शन के जो प्रोसेस होता है उसमें भाग ले सकता है। Right to vote and to elect representative is given to all the adults without any discrimination. यानी कि वोट डालने का जो अधिकार है वो अपने रिप्रेजेंटेटिव को चुनने के लिए वो हर एडल्ट्स को बिना किसी भेदभाव के प्राप्त है। यानी कि जो एडल्ट्स कौन हो गए, जो एटीन ईयर या उससे ज़्यादा के हो गए उनको। This right form the very basis of democratic government at various level in India. तो ये जो अधिकार है ये हम लोकतांत्रिक गवर्नमेंट में डेमोक्रेटिक में हुआ लोकतंत्र, तो लोकतांत्रिक जो है सरकार इसमें अलग अलग लेवल पर इंडिया में सब जगह जो है मौजूद है। ऐसा नहीं कि हम अगर सेंट्रल में किसी रिप्रेजेंटेटिव को चुन रहे हैं तो उसमें ये वाला रूल है, बाकी अगर स्टेट लेवल पे है या फिर विलेज लेवल पर है तो वहाँ पर अलग अलग तरीके हों, ऐसा नहीं है। बल्कि हर लेवल पे जो हम अपना रिप्रेजेंटेटिव चुनते हैं, चाहे वो पंच हो, म्यूनसिपल काउंसिल का हो या फिर लेजिस्लेटिव असेंबली का हो या फिर मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हो, तो हर लेवल पर हम इसी तरीके से हर किसी को वोटिंग का अधिकार है जो कि एटीन ईयर्स का हो चुका हो। People's participation does not end even after the elections. It is also to be seen when government is formed by the elected representatives. In day-to-day life, people closely watch the activities of various departments of the government and criticize also if required. They also guard their own rights and freedom given to them by the Indian Constitution. तो लोगों का जो पार्टिसिपेशन होता है इलेक्शन का, वो यहीं पे ख़त्म नहीं हो जाता कि उन्होंने वोटिंग दिया, अपना रिप्रेजेंटेटिव चुना और उनका जो है सो काम ख़त्म, वो यहीं तक नहीं होता है। बल्कि उसके बाद क्या होता है कि जो इन्होंने जिस रिप्रेजेंटेटिव को इलेक्ट किया है उसको वो देखते हैं कि जिस काम के लिए उन्होंने उसको चुना है वो कर रहा है कि नहीं। डे टू डे लाइफ में लोग जो हैं नज़दीक से ये वॉच करते हैं, उनकी हर एक एक्टिविटीज़ में, हर डिपार्टमेंट में गवर्नमेंट के जो है वो एक्टिविटी को वॉच करते हैं और ज़रूरत पड़ने पर क्रिटिसाइज़ भी करते हैं कि आपने ये काम सही नहीं किया, हमने आपको इसलिए चुना था और आपने हमारा काम नहीं किया। आपने देखा होगा कई बार लोग स्ट्राइक करते हैं, कई तरह के आंदोलन करते हैं, तो उसमें लोग जो है सरकार से के ख़िलाफ़ करते हैं, चाहे और भी कई तरह कई तरह के मतलब की ज़रूरतों के लिए करते हैं कि हमने आपको ये चुना, आपने ये वादा किया था, ये करेंगे ये करेंगे और आपने हमारा भरोसा तोड़ा। तो ये सब भी इस तरह ये लोग क्रिटिसाइज़ भी करते हैं। और ये लोग जो होते हैं वो क्या है कि अपने राइट्स का भी जो है, राइट को भी गाइड करते हैं कि हमारे जो अधिकार हैं, जो हमें आज़ादी मिली है वो भारतीय संविधान के द्वारा, उसका भी ये अपना ध्यान रखते हैं कि वो हमारा जो है वो ये लोग किसी तरह से कोई कानून बना करके कम ना करें, हमारे अधिकार छीन ना जाए, हमारी फ्रीडम में किसी तरह की कमी ना हो।
When the term of government at any level expires, which is five year in India, general elections are held. यानी कि जब गवर्नमेंट का एक टर्म जो होता है वो एक्सपायर हो जाता है, एक लेवल होता है, जैसे कि क्या होता है कि फाइव एवरी फाइव ईयर्स में जो है सो दोबारा से इलेक्शन होते हैं। यानी कि जिस रिप्रेजेंटेटिव को हमने चुन लिया एक बार, तो ये नहीं कि लाइफ टाइम वही रहेगा, क्योंकि डेमोक्रेसी में ऐसा नहीं होता। क्योंकि अगर उसको लाइफ टाइम के लिए हमने कर दिया तो फिर क्या होगा, फिर तो वो अपनी मनमानी करने लगेगा। इसलिए ये सिर्फ पाँच साल के लिए होता है। पाँच साल के बाद क्या होता है कि दोबारा से इलेक्शन होते हैं और फिर दोबारा से चुने जाते हैं। At this stage again it is the people who decide whether to elect the same political party or candidates to rule or replace them by some other in the election. तो इसके बाद लोग ये डिसाइड करते हैं कि क्या जिस आदमी को हमने चुना था, जिस पॉलिटिकल पार्टी को, क्या हमें दोबारा उसको चुनना चाहिए या अब दूसरे किसी को रिप्लेस करना चाहिए। अगर लोग जैसे कि लोग उसके इलेक्शन के बाद गवर्नमेंट में ऑब्ज़र्व करते हैं, देखते हैं, उनकी एक्टिविटीज़ देखते हैं कि वो कैसे कार्य कर रहे हैं, हमारे वेलफेयर के लिए क्या कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं, तो सब कुछ देखते हैं। और उसके बाद अगर उनको लगता है कि ये हमारी इच्छाओं के विपरीत काम कर रहे हैं, कुछ ऐसा कर रहे हैं जो हमारे हित में नहीं है, तो लोग जो है सो इसकी जगह किसी दूसरे को चुन लेते हैं। तो इसलिए जो है इलेक्शन होते रहते हैं। तो इसलिए जो ये जो रिप्रेजेंटेटिव होते हैं ये भी बेहतर से बेहतर करने की कोशिश करते हैं ताकि दोबारा फिर इनको लोग जो हैं दोबारा चुनें। Considering all the aspects, the duty of the voters in a democratic setup is by no means easy and simple. Therefore, it is essential to think carefully before one casts one's vote. It is our moral duty that we use our right to vote judiciously. तो इसमें क्या होता है ना कि इस सब ये सब सारा कुछ एस्पेक्ट्स जो है सो देखने के बाद ऐसा है कि जो डेमोक्रेटिक सेटअप जो होता है इसके लिए हर एक वोटर्स का जो है, हर एक वोट जो है वो बहुत कीमती होता है, क्योंकि एक एक वोट से जो है सो लोग हारते जीतते हैं, जीतते और हारते हैं। इसलिए अगर आप जो भी रिप्रेजेंटेटिव को चूज़ कर रहे हैं तो हमारी ये मोरल ड्यूटी है कि हम अपने वोट को विवेकपूर्ण ढंग से, मतलब कि जुडिशली तरीके से, बिल्कुल सही तरीके से डालें, किसी के कहने पर जो है सो किसी गलत आदमी को ना चूज़ कर लें, बल्कि हमें अपने आप से सोच समझ करके हमें अपने देखना चाहिए कि हाँ भाई, जिसको हम वोट डाल रहे हैं वो कुछ करने लायक है, इस योग्य है भी कि नहीं है, वो काम करेगा आगे कि नहीं करेगा हमारी वेलफेयर के लिए। तो उसको हमें अपनी देख करके ध्यान के ही वोट देना चाहिए, क्योंकि हाँ ऐसा नहीं कि चलो मैंने इसको दे दिया तो क्या हुआ, बाकी लोग देंगे ना, तो ऐसा नहीं है। हर किसी का वोट जो होता है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, एक एक vote. How do how do we govern ourselves, तो हम अपने आप जो है सो कैसे शासन करते हैं। In our daily life we observe that many activities are always going on throughout the country. तो हम अपने डेली लाइफ में देखते हैं और बहुत सारी एक्टिविटीज़ को ऑब्जर्व करते हैं जो कि कंट्री में हमेशा घटती रहती है। There are buildings of roads, generation of electricity, running of hospitals and dispensaries, imparting education, transportation of goods and passengers, defending and border E T C. तो इस तरह से बहुत सारी जो चीज़ें होती रहती है कंट्री में, वो जैसे क्या क्या होती रहती हैं, जैसे कि रोड्स बन रहे हैं, इलेक्ट्रिसिटी जनरेट जो है वो कैसी सुविधा दी गई है, हॉस्पिटल्स कैसे हैं, एजुकेशन में क्या डेवलपमेंट हो रहा है, ट्रांसपोर्टेशन कैसा हो रहा है हमारे देश में, और डिफेंडिंग के लिए क्या है, बॉर्डर वगैरह पे क्या सुरक्षा है। तो ये सब जो है लोग हम हम लोग जो है सो ऑब्ज़र्व करते हैं। या इस तरह के कई सारे कार्य जो गवर्नमेंट के द्वारा की जाती है, हमारे जो रिप्रेजेंटेटिव होते हैं जिनको हम चुन के भेजते हैं उनके द्वारा किया जाता है। Who organizes and controls all this, जो ये सब क्या होता है कि तो ये सब जो है कौन ऑर्गेनाइज करता है और कौन कंट्रोल करता है ये सब और कैसे करता है। Who makes law to regulate such activities, और कौन जो है सो लॉ बनाता है ऐसी एक्टिविटीज़ को रेगुलेट करने के लिए। It is the government at different levels that organization supervise and control the activities around us. तो ये कौन होते हैं, ये गवर्नमेंट होता है जो डिफरेंट डिफरेंट लेवल पर होते हैं और वे इसे ऑर्गेनाइज़ करते हैं, इसका सुपरविज़न करते हैं, देख रेख करते हैं कि काम कैसे हो रहा है और हर एक एक्टिविटी को कंट्रोल करते हैं अपने आसपास की। तो जैसे कि मैंने बताया था आपको भी कि हर लेवल पर होती है हमारी जो है हमारे रिप्रेजेंटेटिव होते हैं, जैसे पंच लेवल पर, म्यूनसिपलिटी काउंसिल जो होते हैं उसके उस लेवल पर, स्टेट लेवल पर, सेंट्रल लेवल पर, तो हर लेवल पर जो होते हैं हमारे रिप्रेजेंटेटिव होते हैं और उनका सबका काम बटा हुआ रहता है कि तुम इस लेवल के काम तुम देखोगे। सेंट्रल वाले ने, जैसे कि सेंट्रल वाला जो रिप्रेजेंटेटिव है उसने ऑर्डर किया तो स्टेट वालों को, तो फिर स्टेट वाले जो है सो फिर डिस्ट्रिक्ट लेवल के जो होते हैं उनको उनके पास गया कि ये काम करवाना है, फिर डिस्ट्रिक्ट वाले जो है सो विलेज लेवल, सिटी लेवल, इस तरह से करवाते हैं। The government not only makes law for all of us but execute them as well. In case some people break these laws they are punished also. तो गवर्नमेंट जो है वो केवल लॉ ही लॉ बनाता ही नहीं है, लॉ बना करके उसको लोगों से पालन भी करवाता है, उसको मतलब कि पालन करवाने की कोशिश करता है, उसको आगे लागू भी करता है। और किसी केस में अगर ऐसा होता है कि लोग जो हैं उस लॉ को तोड़ते हैं, उसको नहीं मानते हैं गवर्नमेंट के द्वारा बनाया गया कानून को, तो उनको सज़ा भी दी जाती है। For good governance and smooth functioning of various departments and duties and responsibilities are divided among the government and different levels. तो एक अच्छे गवर्नमेंट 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 में क्या है कि अच्छी सरकार जो होती है, जिसमें जिस यहाँ का जो फंक्शनिंग होता है बहुत स्मूथ हो, बहुत अच्छे तरीके से कार्य हो, तो उसके लिए क्या होता है कि डिफरेंट डिफरेंट जो है डिपार्टमेंट्स हैं उनको उनकी ड्यूटीज़ और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ जो है वो डिवाइड कर दिया जाता है गवर्नमेंट्स के अलग अलग लेवल्स में।
लेवल्स ऑफ Government, तो लेवल्स Government के क्या क्या होते हैं? Keeping in mind the large extent of the country, vast population and diversity of India, the responsibilities of the government have been divided into government at three levels. तो इसको ध्यान में रखते हुए कि जो हमारा देश जो है वो बहुत बड़ा देश है, बहुत बड़ा है, यहाँ की पॉपुलेशन भी बहुत बड़ी है और ये जो है एक ऐसा देश है जहाँ पर मतलब कि बहुत ही जाति, कई सारे जाति धर्म वगैरह के लोग भी रहते हैं। तो इस सब देखते हुए Government की ज़िम्मेवारी बन जाती है कि इस रिस्पॉन्सिबिलिटी को जो है वो अलग अलग लेवल्स में डिवाइड कर दे। तो government at the national level works for the whole country and is called the central और यूनियन Government. तो Government का जो सबसे ऊंचा वाला लेवल होता है, सबसे हाई लेवल, वो क्या होता है? नेशनल लेवल का होता है, पूरा इंडिया लेवल का। तो उसमें क्या होता है कि ये सें-, जो Government होता है उसको हम क्या कहते हैं? सेंट्रल या फिर यूनियन Government कहते हैं। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था, सबसे बड़ा जो हुआ हमारा ये हो गया नेशनल लेवल का। उसके बाद जो नेशनल लेवल के होते हैं, उसके बाद नेक्स्ट क्या होता है हमारा, government at the state level works within its own state territory. For example, the government of Haryana works only in the state of Haryana, the government of Kerala looks after Kerala state only and likewise. तो स्टेट लेवल में क्या होता है, देखिए जैसे कि ये देश, हाँ इंडिया है एक पूरा, तो इसका तो एक ही, एक ही हो गया, जैसे कि हमारे पीएम जो हैं मिस्टर नरेंद्र मोदी हैं। तो उसके बाद फिर क्या हुआ, बहुत सारे इसके अंदर स्टेट्स हैं, तो इन स्टेट्स में डिवाइड हो गया और एक एक जो है एक एक स्टेट का एक एक रिप्रेजेंटेटिव हो गया, तो उनमें डिवाइड कर दिया गया। फिर जो उसका सबसे लोवेस्ट जो होता है वो क्या होता है, विलेज लेवल का, which is also called the government at the grass root level. यानी कि जो स्टेट हो गया तो इस, इसके स्टेट के बाद क्या हुआ, इसमें छोटे छोटे गांव होंगे, तो ये गांव के विलेज लेवल पर इसको डिवाइड किया गया। तो इसको क्या कहा जाता है, जो विलेज लेवल पर है उसको grass root government at the grass root level, यानी कि जो Government है सबसे नीचे लेवल का वो क्या होता है, grass root level. The gram panchayat come under this category, और इस कैटेगरी में क्या आता है, ग्राम पंचायत आता है। तो सबसे छोटा कैटेगरी क्या हो गया हमारा, सबसे छोटा हो गया ग्राम पंचायत, उसके बाद स्टेट हो गया और उसके बाद नेशनल लेवल। तो इस प्रकार से हमारे देश में जो है वो ती-, तीन लेवल पर जो है सो वो Government के जो, अ, काम है वो डिवाइड किए गए हैं उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को। तो I hope आप लोगों को ये टॉपिक क्लियर हो गया होगा और समझ में आया होगा, वीडियो अच्छी लगी होगी। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स को भी शेयर करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड, uh, मैं इसे क्वेश्चन आंसर्स जो है वो आपको जल्द प्रोवाइड करा दूँगी।